Friends, corn capsicum recipe बनाने के लिए हमें चाहिए corn capsicum, Tomato मैंने प्यूरी बना रखी Tomato की, और साथ में है हमारे पास अनियन। Tomato की प्यूरी में मैंने डाला है Garlic एंड Green Chili. चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमने डाला है Oil. Oil लेस चाहिए तो लेस डालिए, ज़्यादा चाहिए ज़्यादा डालिए। मैंने लेस Oil के बना रहे हैं तो वन tsp Oil और साथ में हमने डाल रहे हैं यहाँ पर जीरा। यहाँ पर हमने वन tsp जीरा डाला है। जैसे ही आपका जीरा अच्छे से भुन जाए तो आप इसके अंदर डालेंगे अपने अनियन, chopped अनियन यहाँ पर हम डाल रहे हैं। यहाँ पर मैंने वन अनियन लिया है जिसको फाइनली chopped किया हुआ है, उसको इसमें डाल दिया और इसको अच्छे से सौते कर लेना है। डार्क ब्राउन नहीं करना फ्रेंड्स, हमें मीडियम इसको भून लेना है। गैस का फ्लेम आपको रखना है मीडियम टू लो की तरफ। अगर आप हाई की तरफ लेके जाएंगे तो आपकी जो वेजीज हैं, जो अनियन है, वो जल जाएगा। तो हमने यहाँ पर क्या किया फ्रेंड्स, इसको अच्छे से भून लिया है, बहुत बढ़िया से भून चुका है हमारा अनियन। अब हम इसके अंदर डालेंगे Tomato की प्यूरी। इस Tomato की प्यूरी में मेरे पास है Garlic एंड Green Chili. मैंने इसको एक साथ ही मिक्सी में पीस लिया है और मैं इसके अंदर इसको अब ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको फ्रेंड्स कब तक इसको पकाना है, जब तक टमाटर अपना पानी नहीं छोड़ देता, टमाटर अपना पानी को अच्छे से सोख ले और साथ साथ घी छोड़ना स्टार्ट हो जाए, जब तक आपको इसको भूनते जाना है। अब इसके अंदर हम डालेंगे मसाला। इसमें गया हमारा धनिया पाउडर, घर के मसालों से बना रहे हैं, हल्दी, उसके साथ डालेंगे हम लाल मिर्च, Red Chili Powder, और हम इसमें डालेंगे Deggi Mirch, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है। अगर नहीं है तो उसको आप छोड़ भी सकते हैं, इट्स ऑप्शनल। साथ में हम डाल रहे हैं इसके अंदर Kasuri Methi, थोड़ी सी क्रश करके Kasuri Methi, उससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है फ्रेंड्स। और साथ में हमने डाल दिया salt as per your taste, स्वाद अनुसार हम डालेंगे इसके अंदर Salt और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत अच्छे से भूनेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे, हाई नहीं करेंगे, नहीं तो मसाला जलने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है। तो इसको जब तक भूनना है फ्रेंड्स, जब तक टमाटर अपना पानी सोख ले और घी छोड़ना स्टार्ट हो जाए हमारा मसाला, जब तक आप इसको अच्छे से भूनते रहेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने अच्छे से भून लेना है, दो तीन बार इसको मिक्स करना है। घी छोड़ना स्टार्ट हो गया है, साइड में आप देख रहे होंगे। इसके अंदर मैंने डाल दिया है अपना Garam Masala.
ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी इसमें स्पाइसेस डले हुए हैं, तो हमने हल्का डाला है इसके अंदर Garam Masala और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। मैं आपको अभी दिखाती हूँ कितना बढ़िया ये मसाला घी छोड़ के हमारा रेडी हो गया है। अब टाइम है इसके अंदर वेजिटेबल्स डालने का। मैंने यहाँ पर हाफ capsicum को चॉप कर लिया स्मॉल पीसेस में और इसको हमने इसके अंदर डाल दिया और इसको वन से टू मिनट्स के लिए आप इसको अच्छे से भून लेंगे, सौते कर लेंगे capsicum को और उसके बाद इसके अंदर डालेंगे अपने Corn. Corn को मैंने क्या किया फ्रेंड्स, Corn लिया, फ्रोज़न कॉर्न्स है मेरे पास, उसको मैंने हल्का सा बॉईल कर लिया था वन मिनट के लिए और इसके अंदर ट्रांसफ़र कर दिया है Corn. और इसको अच्छे से हम दोबारा से मिक्स करेंगे जैसे कि जितनी भी हमने मसाला है वो Corn के ऊपर सेट हो जाए। अभी तक हमने पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है फ्रेंड्स। अब आपको हल्का सा डालना है वाटर, ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ही कम इसमें डालेंगे वाटर हल्का सा और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक के रख देंगे फाइव मिनट्स के लिए, मैक्सिमम फाइव मिनट्स, उससे ज़्यादा नहीं रखना। पाँच मिनट में ये आपकी corn capsicum वेजिटेबल recipe बनकर तैयार हो जाएगी। इसको फाइव मिनट्स के लिए हमने ढक के रख दिया है। फ्रेंड्स आफ्टर फाइव मिनट्स हम इसको चेक करते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया ये हमारी बन के तैयार हो गई है, कितना बढ़िया इसका कलर भी आया है और मसाला कितना अच्छा सेट हो गया है। तो रेसिपी देखा दोस्तों कितनी फास्ट और क्विक थी। चलिए इसको अब हम सर्व करते हैं, इसको सेट करते हैं। देखिए मैंने एक बाउल लिया है और उसके अंदर मैं इस सब्जी को ट्रांसफ़र कर रही हूँ। कितनी बढ़िया शाही सब्जी लग रही है, corn capsicum, बहुत ही टेस्टी यमी हमने आज बनाई है PK The Green Chef में। क्विक फास्ट recipe, बहुत ही simple है, क्विक है, फास्ट है। जब भी घर में आए कोई मेहमान और घर पे हो Corn, तो बनाइए corn capsicum की recipe. Capsicum नहीं भी डालना तो वो भी आप छोड़ सकते हैं, बट capsicum डालेंगे तो थोड़ा सा टेस्ट अलग आता है और कलरफुल बनती है। देखिए फ्रेंड्स कितनी बढ़िया बन गई है। अब हम इसको गार्निश करते हैं। यहाँ पर मैं इसके ऊपर ग्राइंड कर रही हूँ थोड़ा सा पनीर, चीज़ आप कुछ भी कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा इसके ऊपर हम डालेंगे पनीर और इसको गार्निश कर देंगे हम कोरिएंडर से, धनिया पत्ते से। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। होप आपको रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए PK The Green Chef को और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। और जल्द ही मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। जब तक ये ट्राई करिए corn capsicum recipe और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको रेसिपी कैसे लगी। Bye bye friends, see you soon again in PK The Green Chef kitchen. Hope you like the recipe. Bye bye, see you.